N.C.B. को दिपिका पदुकोन की मैनेजर करिश्मा प्रकाश की तलाश है N.C.B. ने करिश्मा प्रकाश को समन भेजा लेकिन करिश्मा का कहीं कोई अता पता ही नहीं है समन भेजे जाने के बाद अब तक करिश्मा N.C.B. के पास नहीं पहुंची लेकिन NCB का कहना है कि करिश्मा अन्ट्रेसिबल है सोशान सिंग राजबूत मामले की जाच कर रही NCB के हथे दिपेका पदुकोन और उनकी मैनेजर करिश्मा प्रकाश भी चड़े कई ड्रग पैडलर्स से पूछतार्श के बाद दिपेका और करिश्मा प्रकाश का नाम सामने आया था NCB की पुछतार्श में दोनों ने ड्रग नहीं लेने की बात कही थी लेकिन जब NCB ने करिश्मा प्रकाश के घर चापा मारा तो उनके घर से NCB को 1.7 ग्राम चरस और एक बोटल CBD आयल मिला इस मामले में कौन टैलन्ट मैनेजर कंपनी के अन्य कर्मचारियों को भी समन भेजा गया है और इस मामले में चल रही जाँच के दोरान बॉलिवुड की अभिनेत्रियों शद्धा कपूर, सारा अली खान, रकुल प्रीट सिंग से भी पुछतार्श की गई थी इनसी बी के मुंबई जून के डिरेक्टर समीर बान खेड़े ने कहा कि एजनसी फिलहल करश्मा प्रकार्श के प्रतिक्रिया का इंतजार करेगी और इसके बाद आगे की कारवाई करेगी अब तक इस मामले में 18 आरोपितों को गिरफदार किया जा चुका है 28 वर्षियर या चक्रवर्टी भी इस मामले में आरोपित हैं जो फिलहाल जमानत पर बाहर हैं प्रबरतनी दिशाले के निवे दिन के बाद इनसी बी ने इस केस की जाँच शुरू की थी बॉलिवुड अभिनेतरी दिपिका पड़ को नार्कोटेक्स कंट्रोल ब्यूरो की पूचतार्श के दौरान अपनी मैनेजर करिश्मा प्रकाश के साथ ड्रक्स को लिकर चैट करने की बात कबूल कर ली थी जाँच एडिनसी ने दिपिका पड़कोन और करिश्मा प्रकाश को आमने सामने बठाकर 2017 में की गई चैट के बारे में पूचतार्श की थी इस दौरान अभिनेतरी ने चैट की बात को स्विकार किया और अब करिश्मा प्रकाश खायब हो गई दिपिका पड़कोन से NCB की 500 दस्य टीम ने सवाल जवाब किया था करिश्मा प्रकाश ने पूचतार्श में ड्रग्स लेने की बात से इंकार किया उन्होंने कहा था कि वे सिर्फ सिगरिट पीती हैं जब दिपिका करिश्मा को आमने सामने बिठा कर ड्रग्स चैट को लेकर सवाल पूचे गए तो दोनोंने कहा था कि वो ड्रग्स नहीं लेते फिर NCB ने भी इस सवाल पूचा फिर चैट में वीड हैश किस के लिए मंगवाय जा रहे थे इस सवाल का दोनोंने गोल मूच जबाब दिया लेकिन करिश्मा के घर से ड्रग्स बरामद होने और फिर उसके गायब हो जाने के बाद दिपिका पड़ुकोन की मुश्किले पूच सकती है